कि लास्ट लेक्चर क्लियर था किसी को कुई डाउट लास्ट लेक्चर में जो भी हमने फ्लिप फ्लॉप डिसकुस की यह से उसमें अगर किसी को भी डाउट हो कि लिप्लॉप टाइटल में हम आगे बड़े निदी हुसेना झाल झाल कि आपके स्क्रीन क्लिए रहे हैं कि आपके सब्सक्राइब है यह सब्सक्राइब इंवर्स कैसे होता है जीरों का और वन और वन का जीरों इन तर्किट कि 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 झाल झाल आपके मैंड में यह है कि हाव टीफ लॉफ टॉगल इट्स आउट्पूट यह स्रू टीफ लॉफ की वेलियू 0710 कैसे होती है सर्कुट्स के एकॉर्डिंग राइट तो सब्सक्राइब यह कर सकते क्योंकि वह एक डाइग्राम है और यह वोल्टेज पर कोश्चन होता है कि टीफ लॉफ अपनी वैलियू को एक गिवन पल्स के एकॉर्डिंग जीरो सेवन वन से जीरो क्यों कर लेता है I am right तो उसको हम सर्केट के त्रू एक्सप्लें नहीं कर सकते क्योंकि सर्किट जस्ट एक डाइग्राम है हम उसमें एक्चॉल वोल्टेज अप्लाई नहीं करते उसके लिए हमें actual circuit चाहिए जिसके अंदर हम voltage apply कर पाएं टर्मिनल पे तब हम इस question का answer दे सकते हैं बट इस question को इस तरह से आप समझ सकते हैं कि एक clock pulse का जो complete duration होता है मैं आपको थोड़ा idea देता हूं कि वो circuits में किस तरह से होगा तो आप समझ जाओगे कि कि वो क्यों टॉगल करता है उसका रिजन में आपको explain करता हूं बाकि हम diagram में उसको एक ही clock pulse के duration में वो दो बार यह तीन बार कितने बार 070 कर सकता है इसकी कोई guarantee नहीं होती है कि यह है clock pulse का complete duration कि क्लॉक पल्स पल्स ड्यूरेशन में इसकी जीरो वाली एज में होती है और वन वाली पूरा जो ट्मिंस राइजिंग एज है प्लॉक पल्स और फिर यह वन से जीरो हो जाती है कि यहां से स्टार्ट करके पूरा डि इरेशन एक सेंगल प्लॉक पल्स की सायकल करनाती है सिंगलिक लॉक साइकल और वन सायकल भी केंच से दींच ते नंथ वन सायकल कि आरेस फ्लिफ लॉफ में जो एक प्रॉब्लम वकर हुई थी उस प्रॉब्लम का नाम था रेस अराउंड कंडिशन या रेसिंग कंडिशन या डोंड क्यार कंडिशन इसके कई सारे नाम है प्रोहिबिटेट कंडिशन से बता देते हैं कि इस प्लॉफ में कंडिशन कैसे आती थी Pacific solution टॉफल फ्लिफ फ्लॉफ ने दिया था रई रेस्फलॉफ में प्रॉब्लम थे का नाम था रेस अराउंड कंडिशन और जाय रीस अरउंड कंडिशन के कोर्द एक complete क्लॉफ घॉलेशनन में कि यहां पर हम करते हैं कि अगर इस तरह से क्लॉक डिवरेशन आती है एक कंप्रिट क्लॉक पल्स आती है तो एक साइकल में आरेस फ्लिफ लॉफ कितनी बार अपनी स्टेड बदलता है कि अगर यह हमारे क्लॉक पल्स है कि क्लॉक पल्स का एक कंप्रिट डिवरेशन है इस क्लॉक पल्स के डिवरेशन में जो आरेस फ्लिफ लॉफ का आउटपुट होगा जिसको हम रेस कंडिशन कहते थे उस रेस कंडिशन में मल्टीपल टाइम्स वह अपने आउटपुट को चेंज करता है यहां से इसकी राइज़िंग इज स्टार्ट है तो आपको यह ध्यान से देखना है कि आप उसके आउटपुट को चेंज कप कर रहे हो तो यह आपने फ्लिफ लॉफ का जो सर्कृट बनाया है डाइग्रम बनाया है अगर वो रैजिंग एज पर काम कर रहा है तो कि इसे हम कहते हैं राइजिंग एज क्लॉक पुल्स की कि जब क्लॉक पल्स जीरो से बन जा रही हो और हम जो यह बना रहे हैं डैट इस आउट्पुट कि आउट्पुट ऑफ आरेस फ्लिफ लॉफ और यह है आरेस फ्लिफ लॉफ में प्रोवाइडेट प्लॉक पॉल्स कि पहले रेस कंडिशन हमें टेक्निकली समझा जाए तो उसी का सलूशन टी फ्लिफ लॉफ ने दिया था टॉबलिंग करते हुए झाल कि इस तरह का सिनेरिव होता है आरेस फ्लिफ लॉप में रेस कंडिशन में हुए इस डायग्राम से हम क्या बताना चाह रहें यह विलका यहां है कर दो इस तरह सेaway कोन कोन से हुए है और आ है ओक हुआ में अपयल उन चलाी में किज आउट्पूट दे होता है उसको को एक्स्प्लेन करना होता है उसकी को हम टाइमिंग डाइग्राम करते हैं तो इस टाइमिंग डाइग्राम में अगर हम कोई बिक लट पलस देते हैं तो यह क्लोग पलस का एक कमप्रेट डुरेशन बहुत बढ़ा होता है यह पूरा duration है यह काफी Lendee होता है कि और इस क्लोग पल्स के लंबे डियूर इस के कारण यह प्रोबल्म आते है कि एक फ्लिफ्लॉफ अपनी वैलू को कई बार बदल देता है यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर वन आया यहां पर वन आया यहां पर जिरो यहां पर है यह चाहिए था कि एक क्लोग पॉल्स के कंप्रिट डियुरेशन में केवल एक ही बार अपनी स्टेट को चेंज करें कि अगर है तो क्लोग पॉल्स की राइजिंग एज पर उसे रिसेट होना चाहिए यह सब्सक्राइब है तो उसे रिसेट होना चाहिए डिपेंडिंग कि आप आरेस में किस तरह से इंपूर्ट कर रहे हूं इस तीमिलरली अगर बन है और यह की वैलियू वन है इन डट केस पाप सुट भी ज़ीरो स्टोर है तो भी उससे सेट होना चाहिए बंस है जो चेंजेस हो रहे हैं फ्लेफ लॉप का सैट ना फ्लेफ लॉप का रिसेट होना यह एक सिंगल क्लॉक पल्स में एक ही बार होना पट सर्किट में clock pulse का duration बड़ा होने के कारण ये अपनी state को multiple time change करते हैं ये multiple time change करने का जो problem है इसी problem को कहा जाता है race condition तो multiple time changing output और इसको नाम दिया है race around condition अब इसका जो स्वाइब आपने का जाता है solution था वो solution ये था कि आप किसी भी तरह से clock pulse का duration को short करते हैं इसका जो clock pulse का duration है इसका जो delay propagation time है उसको आप किसी ना किसी तरीके से short कर दीजे छोटा कर दीजे जिसके कारण ये problem ना आए या फिर दूसरा तरीका है कि आप connections कुछ अलग करिए तो ये अपने देखा होगा जेके flip flop में जेके flip flop में जो हमने connection दिये थे इसमें नहीं है डाइग्राम कि अपने ध्यान दिया होगा तो हमने उसको feedback path के तुरू resolve करने का try किया था जो output था उसको हमने feedback path के जैसे input दिया था और compliment वाला जो output था उसको भी हमने feedback path के तुरू input में दिया था में इस तरह से हमने रिवर्ट feedback path प्रोवाइड कर दिया था जिससे कि यह problem solve हुई थी अब रही बात टॉगल कैसे होता है तो T flip flop में यह condition ना आए रेस condition ना आए क्योंकि T flip flop input हमने प्रोवाइडिट किये थे प्रोवाइड प्रोवाइड था ताकि दोनों signal एक साथ एक साथ circuit में चले जाएं तो यहां पर toggle का meaning यह होता है कि एक complete clock pulse के duration में एक ही बार 0 से 1 और 1 से 0 होना चाहिए कि क्या हुक है झाल झाल टोगल कंदिशन में टेप्लिप्लोफ चांच आवर आउट्पूट इन वन दूरिंग दूरिंग अप्लेट क्लॉक ड्यूरेशन क्लॉक ड्यूरेशन जिस तरह से यहां पर आउट्पूट कंटिनेसली बदल रहा था उसी तरह से यहां पर भी एक क्लॉक पल्स के कंप्लिट ड्यूरेशन में मल्टिपल टाइम टॉगलिंग हो रही थी जीरो से वन वन से जीरो जीरो से वन तो यहां पर भी कि सलुशन यह होना चाहिए था कि हम क्लॉक पल्स की ड्यूरेशन को सॉल करें या उसको शॉर्ट करें छोटा करें जिसके कारण से यह जो टॉगलिंग हो रही है जीरो से वन वन से जीरो उसको हम मिनिमम एक बार कर पाएं और फिर उसका जो सलुशन दिया वो नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप में दिया सलुशन था या तो आप एज टिगरड फ्लिप फ्लॉप यूज करें या फिर दूसरा सलुशन था मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप यूज करें यह दो तरीके थे जिसके कारण हम टॉगलिंग को रिमूफ कर सकते हैं तो आज की लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे मास्टर स्लेव जिसमें आपको यह आइडिया लगेगा कि किस तरह से टॉगलिंग को फिनिश की थी आपका डाउट क्लियर हुआ शाना जैस तरू से नहीं हाँ यह स्थैंक यू सर ओके वल्कम तो आज हम लोग देखते हैं मास्टर स्लेव फिल्फ लॉफ जिसमें आपको यह भी आइडिया लगेगा कि क्लॉक पल्स को किस तरह से हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं और क्लॉक पल्स को किस तरह से हम शोर्ट कर सकते हैं चोटा कर सकते हैं और फिल्फ लॉफ में और किसी भी फिल्फ लॉफ के कॉम्बिनिशन्स को जैसे आप आरेस स्लिफ्ल स्लिफल ये तो आपको दो बार न रस डिफ्लॉफ का पूरा नाघ्राम करना पड़ता है एक मास्टर इसे काम करता है और हफ पर स्लेव के जिसे काम करता है तो हाफ प्लॉक को है इसी तरह से अगली जब हाफower माइकल आती है तो साफ साइकल पर मास्टर डी एक्टिवेट हो जाएगा स्लेव एक्टिव होगा और फिर वह अपने आउट्पुट को जनरेट करेगा कि कि इसी का माइक ओपन है तो रिया कि ओके कि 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 सबसे पहले हम लोग फोड़ा इंट्रोडेक्शन लिख लेते हैं मास्टर स्लेव का फिर हम स्टार्ट करते हैं मास्टर स्लेव फ्लिप लोग master-slave flip-flop फिर थन थे डिजी थिछा मास्टर स्लेव the figure of a master-slave चेके फ्लिफ्लॉफ के इस बिलोव पहले हम इसको ड्रॉप करते हैं कि एक एक मास्टर स्लेव किस तरह से बनेगा फिर हम उसमें उसका एक्जिक्यूशन देखेंगे प्लॉक ओफ ब्लॉक डाइग्राम ऑफ मास्टर स्लेव पैटर्न यही होगा आप किसी भी फिल्फ्लॉफ के कॉंबिनेशन से मास्टर स्लेव तयार कर सकते हैं डिपेंडिंग कि आपकि हुआ ऐसर फ्लिफ लाफ लगाने होंगे जेकेesis आप को यूज करके भी आप मास्टर्सले रिफ लरा बना सकते हैं बना सकते हैं तो एछ के टी और दी चर्भाव हमारे बना सकते हैं । पर भस धियान UCD और और फलिफ लजriver करने एप फ्लिफ फ्लॉफ को यूज करके आप एक master slave का पूरा structure थैयार कर सकते हैं हम लोग अभी देख रहा हैं जेके फ्लिफ फ्लॉफ के combination से master slave बनाना अभी हम देख रहा है block diagram so block diagram में दो हमें जेके फ्लिफ फ्लॉफ लगेंगे कि एक होगा जे इन्पूट और एक होगा के इन्पूट यहाँ पर हम इन्पूट देंगे इसके this is j and this is k यहाँ पर एक clock pulse होगी रॉक पूल्स को आपको इस तरह से बनाना होता है इस तरह से कि यहाँ पर भी एक होगा जे और यहाँ पर होगा के हर एक फ्लॉफ में आउट्पूट भी होते हैं तो एक है होगा नॉर्मल आउट्पूट पर एक होगा कॉंप्लिमेंट आउट्पूट इसे तरह से दूसरे फ्लिफ फ्लॉफ में भी एक नॉर्मल आउट्पूट होगा और एक कॉंप्लिमेंट आउट्पूट होगा इसका इस इस स्थे रहे गाए दे फ्लिफ फ्लॉफ का नॉर्मल आउट्पूट second flip-flop में as a input जाएगा और first flip-flop का complemented output दूसरे flip-flop में k में जाएगा clock pulse को ध्यान से हमें एक positive और एक negative पर set करना होगा सो यहाँ पर हमें एक negative clock pulse बनाना होगा क्योंकि हमें clock pulse के duration को short करना है track की जो toggle या जो racing condition है वो ना आए इसको हटाना है इसकारण से हमें clock pulse के duration को short करना है तो हाफ clock pulse को हम यूज करने वाले हैं एक flip-flop अगर तो clock pulse की 1 पर काम करता है तो उस समय half clock pulse पर यह flip-flop काम नहीं करेगा तो वन पर यह काम करता है तो उस समय इसमें 0 होगा तो यह काम नहीं करेगा और जब यह 0 होगा यहाँ पर आप 0 दोगे तो यह काम नहीं करेगा और यहाँ पर वन आएगा तो यह काम करेगा इस तरह से आपने इसको invert करते हुए clock को invert करते हुए दूसरे flip-flop में दे दिया है इस तरह से clock का symbol रहेगा और इस flip-flop में भी आउपट निकलेंगे इसके दो आउपट एक होगा नॉर्मल और एक होगा कॉम्प्लिमेंट क्यू डैश और जे के flip-flop में हमें पता है कि हम दो connection feedback के जिसे करते हैं तो कॉम्प्लिमेंट का connection directly जाता है जे में और नॉर्मल का connection directly जाता है के में तो वही काम हमें करना है कि कॉम्प्लिमेंट वाला जो है हम इसको इस तरह से connect करते हैं कि यह गया कॉम्प्लिमेंट का जे में और इससी तरह से नॉर्मल का जो आउता है कि देना होगा के में कि अधिया रकना है यह वाले point हमारे connection के तो इस बेस पर हमारे पास दो फ्लिफ्ट अफ तयार हो जाते हैं पर्स्ट को हम नाव देते हैं मास्टर और सेकेंड को हम नाव देते स्लेव यह हाफ प्लॉक पल्स पर काम करेगा और रेस्ट हाफ प्लॉक पल्स पर यह काम करेगा यह है इसका ब्लॉक डाइग्राव्व यह हॉंच को हॉंच को यह और प्रेसेंटेट इन और सीरीज अरेक्शन इसलिए बोला गया है क्योंकि इसको हमने डारेक्टली वन बाइवन कनेक्ट किया हुआ है इसीरीज कनेक्शन । अगिड़ साथ अक्ष्य 591 गल्टती वित अभ रभर प्रे अगिन आव्र शरी, य्टिक्ष्लेय म озग से क्योंकि वित थे कर देक्ष्य प्ग्ष में प्दाव क्याकर ट्राप्ट। कि यह अफ्ट रफसदेड अजैंड अप्ट अप्ड़ करे ज्सलेड यह प्टर में यह प्टरेजड किस दूब a feedback the input of the master jk-flop the clock pulse is given the master jk-flop and it is sent and thus inverted before passing it to the save jk flip-flop so block diagram we have represented here so from the above figure you can see that both the jk flip-flop are presented in a series connection one by one here is a series connection the output of the master jk flip-flop is fed to the input of the slave jk flip-flop master flip-flop output Q and Q complement slave flip-flop input work output of the slave jk flip-flop is given as a feedback to the input of the master jk flip-flop slave flip-flop output Q and Q' value-dash we have the feedback through the input as a master jk flip-flop we have the output here so the flip-flop output we use the input the clock pulse is given to the master jk flip-flop when we change the output then the slave jk flip-flop the slave jk flip-flop which is zero clock pulse and zero clock pulse no change so this is inactive directly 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 its output it will process the output generate right this will not change our output the other thing we have written clock pulse master flip-flop and this we have the input which is not gate which is not gate which is not gate we have the input clock pulse which is not gate so we have the input and now now itska working deekh laten when clock pulse is one the master jk flip-flop gets two times कि अो एंजे की अ कि अ एंज हैै लुब खुब फिन दूब टैस वे लाग सबस्ट कर दीजिए the flip-flop is enabled the clock input the clock input when clock pulse is 1 the master jk flip-flop gets enabled the clock input master jk flip-flop the clock input master jk flip-flop recognize the clock and change its output during changing of output slave will be disabled and it does not any output but consider the same output stored in previously previously calculation the result will be stored in this flip-flop output will be stored in this flip-flop will be and new input will be master output will be case when clock pulse when clock clock is 0 master flip-flop will be delivered and invert will be this will be activated so when clock is 0 the slave jk flip-flop is enabled in slave jk flip-flop recognize the clock and change its output and change and change its output its its output will be and during changing the output master jk flip-flop will disable and it does not change the output master is stored in previously i the one on one one two one one इस तरह से एक master-slave-flop work करता है इसका जो to table होगा उसमें कोई भी change नहीं होगा to table for master-slave-fli-flop clock pulse होगी होगा के होगा आउट्पुट होगा आउट्पुट में दो हम लोग लिखते हैं एक present और एक next present को हम लिख लेता है q of t और next state को हम लिखते हैं ट्रों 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 करता है और लिखते हैं तरह से लिखते हैं ट्रों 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 करते हैं कि लॉक पल्स की कि पॉलिंग एज पर हमें कुछ नहीं करना है तो चार कंडिशन जो बनेगी वह आपको कि उसको नहीं करना इस तरह से यह क्लॉक पल्स की पॉलिंग एज है कि अगर जीरो है कि अगर दीरो है अगर दीरो है अगर जीरो है तो नेक्स स्टेट विल रिमें जीरो कि अगर पॉलिंग एज है जी अगर जीरो है कि की वेल्यों अगर फिर से जीरो है प्रिजन स्टेट अगर वन है तो नेक्स स्टेट भी बनी रहे जिसे को हम नो चेंज कंडिशन कहते हैं प्रिजन स्टेट अगर जीरो है कि अगर वन है प्रिजन स्टेट अगर जीरो है इक स्टेट रिसेट होने वाला है क्वि जीरो है इसी तरह से पर र्ग जीरो है कि एक हम बेल्ई वन है तो दूसरा केस होगा अगर प्रिजन स्टेट अगर वन है सो नेक्स स्टेट फिर से रिसेट होगी और प्लॉक पल्स की कि यह जितना चेंज होगा यह सभी क्लॉक पल्स की राइजिंग पर होगा तो हम इसको डारेक्ली कंसीडर करते हैं गाल यह वाला केस हैंडल वाला है अब हम हैंडल करते हैं नेक्स्ट टॉर्ण की एक राइज इंगे जे वैल्य के वैल जीरु प्रेजिंड इस्टेट अगर जीरो है नेक्स्ट स्टेट साथ होगा से कि राइजिंगेज जी की वेल्यू अगर वन है के की वेल्यू अगर जीरो है प्रिजेंट स्टेट अगर वन है तो भी जो नेक्स स्टेट है वो होगा कि वन डेक्ट मेंस सेट कंडिशन और क्लॉक पल्स यह वन है जे की वेल्यू वन जो भी आउटपुट है अगर प्रिवेश्ली स्टोड है जीरो वह चेंज हो जाएगा वन में अगर यह प्रिवेश्ली वन इस टोड है तो यह वैल्यू जाएगी जीरो कि इस तरह से एक मास्टर स्लेव फ्लिफ लॉफ को एक ही बाद टॉगल करके रेस कंडिशन को दूर कर देता है और यह एक ही बाद टॉगल करता है यह जो सलूशन है यह केवल हाफ क्लॉक पल्स के कारण हुआ अगर एक कंप्लिट क्लॉक पल्स का ड्यूरेशन इदी जेके फ्लिफ लॉफ में जाता तो शायद वो एक बार के कंप्लिट ड्यूरेशन में मल्टिपल टाइम टॉगलिंग कर लेता जो की नॉर्मल टी फ्लिफ लॉफ करता था तो दो फ्लिफ लॉफ के कॉंबिनिशन से आप मल्टिपल टॉगलिंग को रोख सकते हैं और एक ही बार टॉगल करते हुए जीरो से वन या वन से जीरो आपूट में चेंजिस ला सकते हैं जो आस्टर स्लेव ने किया था ये एक सलूशन है टॉगलिंग का और इसका दूसरा सलूशन है एज ट्रिगर्ड फ्लिफ लॉफ वह हम लोग डिसकास करेंगे नेक्स लेक्टर में कि उसमें ये तरीका बताया था कि क्लॉग पल्स को हम शॉट कैसे कर सकते हैं किस तरह से कैपेसिटर और रजिस्टेंस को कम्बाइन करते हुए हम एक प्लॉग पल्स के डियूरेशन को शॉट कर सकते हैं और एक पर्टिकुलर एक एज पर हम काम करवा सकते हैं कि आउट्पुट कब चेंज होना चाहिए यह यहां पर केवल हाफ क्लॉग पल्स का कि कि यहां तक अगर किसी को डाउट हो तो कोश्चन करें कि कि यहांट।